भीमा कोरे गावं हिंसा के आरोपों में घिरे संभाजी भीडे गुरुजी ने आज कोरोना से मरने वालों को लेकर एक बड़ा बयान दिया है संभाजी भीडे का मानना है कि जो लोग कोरोना संक्रमण से मरे वे जिंदा रहने के लायक ही नहीं थे इससे पहले 2020 में संभाजी भीडे ने गो मुत्र और दूद को कोरोना उपचार किया और सधी बताया था और उद्दो सरकार और केंदर सरकार से कोबिड मरीजों को देने की अपील की थी सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही एक क्लिप में वे कहते दिख रहे हैं कि कोरोना कोई बीमारी नहीं है जो लोग इस बीमारी से जान गवाए हैं वो जीने के लायक नहीं थे बीडे के मताबिक हैं उनके साथ होता है जो मानसिक तोर पर बीमार होते हैं